बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम Mohsin और आप देख रहे हैं forex sekho। और आज मैं आपके साथ एक लाइव ट्रेड शेयर करने वाला हूं जो कि मैंने एग्जैक्टली उस मेथड से लगाई जो कि मैं ऑलरेडी आपको पहले बता चुका हूं, जो कि ये वीडियो है और इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मौजूद है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो आप इस वीडियो को देखें और इस आप, आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ये स्ट्रेटजी ऑलरेडी मैं शेयर कर चुका हूँ और इसके साथ साथ मैंने ये स्ट्रेटजी भी आपके साथ यानी कि दो तरीक़ों से शेयर की है, तो इसको लाजमी देखें। मैं उसी को इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ। दोनों की वीडियो जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो लाजमी देखें इनको और आप इम्प्लीमेंट करें। तो चलते हैं मार्केट के अंदर। यहाँ पे देखें तो मैंने एग्जैक्टली वही पैटर्न बना रखा है जो कि मैंने आप दोस्तों के साथ शेयर किया। और अगर आप इसको अभी गोल्ड की मार्केट अगर आप इस टाइम देखें तो इस टाइम जो करंट रेट चल रहा है वो अठारह सौ इकहत्तर डॉलर्स पे मौजूद है गोल्ड का रेट, ठीक है। और यहाँ पे देखें तो हमने दो मूविंग एवरेज को यूज़ किया हुआ है। एक आपकी मूविंग एवरेज 50 वाली है और एक 200 वाली मूविंग एवरेज है। 200 वाली जो मूविंग एवरेज है वो आपकी है येलो और जो 50 वाली मूविंग एवरेज है वो आपकी है ये वाली वाइट कलर की, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आपको याद हो तो मैंने एक पिछली वीडियो में बताया था कि यहाँ एक एरिया बनाया गया था, इसको मैंने ब्लू किया था और अगर आपने वो नहीं देखा तो आप पिछली वीडियो देख सकते हैं। मैंने आपको एग्जैक्टली यहाँ पे बताया था कि अगर मार्केट इसको ब्रेक करती है तो ये सेल हो सकती है और वो हमने किया था। मैं भी आपको बल्कि दिखा भी देता हूँ कि क्या हमने उसको वो यहाँ पे टेस्ट किया था। ये देखें, ये मैंने आपके साथ लाइंस एक ड्रा की थी और उसमें ये मैंने कहा था कि कुछ ऐसे ये कर रहा है और यहाँ पे ये मार्केट इस तरह से है, यानी कि अगर आप देखें तो इसको इसने यहाँ पे सपोर्ट बना रखा और यहाँ पे इसको रेजिस्टेंस के तौर पे ले रहा है। और अगर मैं ऊपर से लाइन एक ली ली है यहाँ से तो ये एक ट्रेंड लाइन भी नीचे की तरफ आ रही है और ये आ, सेल के अंदर ये इसको गोल्ड को शो करवा रहा है। उसके बाद इसने जो नेक्स्ट नीचे जो सपोर्ट बना रखी है वो यहाँ पे है। ये इसका इस तरह से ट्रायंगल हमने बनाया था, कुछ ऐसे इस तरह का ट्रायंगल था। और मैंने आपसे ये कहा था कि अगर ये इस ट्रायंगल से निकलता है बाहर तो आप इसको, अगर ये नीचे की तरफ निकलता है तो आप इसको सेल कर सकते हैं और अगर ये ऊपर की तरफ जाता है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। मुझे नहीं पता कि आप में से कितने लोगों ने ट्रेड्स की हैं, बट यहाँ पे देखें ज़्यादातर चांसेस, क्योंकि डे वन के अंदर ये 50 के मूविंग एवरेज से नीचे क्रॉस कर रहा था और जैसे ही इसने नीचे क्रॉस किया और ये एक लेवल था, मैं भी आपको उसका भी दिखा देता हूँ। ये अगर आपने उसको नहीं देखा वीडियो में, पुरानी वीडियो में देखें, मैंने कहा था आपसे कि आपने इस लेवल पे ट्रेड नहीं करनी है। ये जो लेवल्स अभी आपको मैंने हाईलाइट किए हैं, ये मैंने आपके साथ कहे थे कि आपने इनके अंदर ट्रेड्स नहीं करनी है और इसके अंदर जब तक वो ब्रेक नहीं करता आप इसको होल्ड करें। और ये एक ट्रायंगल और भी था, ये यहाँ पे नहीं, सॉरी, यहाँ तक था, ठीक है, जहाँ पे मैंने ट्रेड ले रखी है। और इसका ये था कि ये इस ट्रायंगल को उसने ब्रेक किया नीचे की तरफ, और जैसे ही हमें ये पता चला कि इसने ब्रेक किया, और ये हमने डे वन के अंदर नहीं देखा, हमने इसको एम फिफ्टीन के अंदर देखा या एच वन में भी आप इसको देख सकते हैं, एग्जैक्टली आपको समझ आएगा कि क्या हुआ है। ये देखें, ये एरिया ऐसा था जहाँ पे मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे इसी तरह से मूव कर रही थी और इसने कोई प्रॉपर डायरेक्शन नहीं बना रखी थी, इसीलिए हमने इसको हाईलाइट किया ब्लू रंग में। और जैसे ही इसने ब्लू को टच किया, इसने नीचे की तरफ क्रॉस किया, तो हमने एक सेल की ट्रेड ली, जो कि मैंने आपके साथ शेयर भी किया था कि अगर इसको क्रॉस करते तो आप इसको सेल कर सकते हैं। और आप देखें यहाँ पे दो हमें इंडिकेट कर रहे थे मूविंग एवरेज, और दूसरा ये है कि हमने आर एस आई की भी मदद ही मदद ली यहाँ से, दो इंडिकेशन जब हमें मिली। और दूसरा इसने लेवल्स को ब्रेक किया। लेवल्स जो हैं वो अगर ब्रेक करती है मार्केट तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ट्रेडिंग के अंदर। और उस टाइम अगर इंडिकेटर्स आपको नहीं भी सिग्नल्स दे रहे तो आप लेवल्स के ऊपर भी ट्रेड कर सकते हैं, प्राइस एक्शन जिसे हम बोलते हैं। और प्राइसेस अगर लेवल्स ब्रेक करती हैं तो हमने ट्रेड उठानी है। तो यहाँ पे तीनों चारों सिग्नल जो है वो हमें प्रोवाइड अच्छे हो रहे थे। जैसे ही मार्केट ने इस लेवल को, जो लास्ट वाले लेवल से उनको ब्रेक किया, तो मैंने एक सेल की ट्रेड उठाई और अभी तक वो ट्रेड चल रही है। और आप यहाँ पे देखें तो अब ये जो स्टॉप लॉस है, ये स्टॉप लॉस था और इसी को मैंने ट्रेल करके नीचे लेके आया हूँ। और ये स्टॉप लॉस पहले हमने इसके ऊपर 200 मूविंग एवरेज के ऊपर लगाया था और जैसे जैसे मार्केट नीचे गई इसको नीचे करते गए और अभी हमने इसको काफ़ी हद तक डाउन कर रखा है और अभी भी ये स्टॉप लॉस जो है वो 50 के मूविंग एवरेज के ऊपर है। अब एक और चीज़ आप देख सकते हो कि ये अगर हम एच फोर में जाके देखें तो एच फोर में ये जो कैंडल्स हैं ये ब्रेक कर चुकी हैं इस लेवल को। अब ये एक लेवल था जहाँ पे मार्केट रुक सकती थी। अब अक्सर दोस्त पूछते हैं कि हम टेक प्रॉफिट कहाँ पे लें, कहाँ पे हम अपनी ट्रेड को क्लोज़ करें, कैसे हमें पता चलेगा कि अब ये मार्केट अपना ट्रेंड चेंज करने वाली है। तो आप लेवल्स को लाजमी ध्यान में रखें। ये जो लेवल हैं लास्ट पे जो हमने ये वाले लेवल्स हैं, ये वाले जो लेवल्स हैं ये काफ़ी ऐसे लेवल्स हैं जो कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी इसने काफ़ी इसको सपोर्ट बनाया, फिर नीचे गिरी सपोर्ट बनाया, फिर सपोर्ट बनाती रही काफ़ी टाइम, फिर नीचे गिरी अगेन इसको सपोर्ट लिया है और अब दोबारा अब लेकिन इस सपोर्ट को तोड़ चुकी है। और अब आप देखें तो इसको वो एज आ रेजिस्टेंस के तौर पे ले रही है इस लेवल को। अब ये मार्केट यहाँ से ऊपर आई भी है तोड़ने के बाद दोबारा, लेकिन गिर गई इसके बाद। और अब जो नेक्स्ट टीपी है, अभी मैं इस ट्रेड को क्लोज़ क्यों नहीं कर रहा, हालांकि बहुत अच्छा प्रॉफिट ये अभी भी हमें दे रही है, लेकिन इसको अभी मैंने क्लोज़ इस वजह से नहीं किया कि हम इससे मैक्सिमम प्रॉफिट उठा सकते हैं। मैं अभी आपको उसका दिखा भी देता हूँ। अगर आप इसको वो देखेंगे तो ये देखें, गोल्ड के ऊपर हमने ट्रेड की छब्बीस अक्टूबर को और इस टाइम जो प्रॉफिट चल रहा है वो two hundred two thousand and nine hundred forty five dollars इसके करीब करीब जो है ना वो आप देख सकते हो। प्रॉफिट मार्जिन अभी भी चल रहा है। अगर मैं यहाँ पे ट्रेड बंद करता हूँ तो हमें तकरीबन लगभग तीन हज़ार डॉलर का जो है ना वो प्रॉफिट अभी भी है। लेकिन मैं इसको वेट करूँगा इस लेवल तक, क्योंकि मार्केट इस लेवल तक आएगी और अगर अपोजिट भी जाती है तो हम इसका जो स्टॉप लॉस है वो हमने काफ़ी इसको ऊपर लेके आ चुके हैं, यानी कि अभी हमें लॉस के चांसेस नहीं है। अगर हम ये वापस भी ट्रेड अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगी तो फिर भी हमें इसका तेरह सौ चौरानवे डॉलर का प्रॉफिट होगा और इसका जो लास्ट हाई है उसके ऊपर हमने इसको स्टॉप लॉस दे रखा है और इसका जो टीपी है वो लगा रखा है यहाँ पे इस लेवल के ऊपर, क्योंकि मार्केट को इस जगह पे आना अब आसान है क्योंकि जो पिछले लेवल्स हैं वो सारे ब्रेक कर चुकी है। और अगर ये कैंडल नीचे क्लोजिंग दे देती है और ख़ास तौर पे डे वन की अगर हम कैंडल चेक करें तो डे वन के अंदर इनकी कल के टाइम में काफ़ी हद तक चांसेस हैं कि ये मार्केट हमारे जो प्रॉफिट है उसको हिट कर जाएगी और हम इससे मतलब कि चार हज़ार डॉलर्स तक जो है वो प्रॉफिट निकाल सकते हैं। जो आ, मैं प्रैक्टिस करता हूँ, डेमो के ऊपर भी प्रैक्टिस करता हूँ और आ, साथ में जो ट्रेड्स लगाता हूँ एग्जीक्यूशन के लिए और इसके अपने जो बाकायदा मतलब कि हैं स्ट्रेटजीज़ को इम्प्लीमेंट करने के लिए मैं डेमो पे भी प्रैक्टिस करता हूँ। आपको भी यही मशवरा देता हूँ कि आप डेमो पे ट्रेड करें और जब आप समझें कि आप प्रॉफिट में ट्रेड कर सकते हैं और वो स्ट्रेटजी आपके लिए काम कर रही है तो देन आप उसके ऊपर अपने रियल अमाउंट के ऊपर भी ट्रेड कर सकते हैं। अभी जो गोल्ड है ये काफ़ी अच्छी जगह पे मौजूद है और आप देख सकते हैं एक इसकी ये वाली जगह है और दूसरी इसकी जो नेक्स्ट जो प्लेस है वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि तो ये इसका एक स्ट्रॉन्ग लेवल है और अगर हम वीकली बेसिस पे देखें तो वही आप देख सकते हैं उसमें ये वाला स्ट्रांग आ रहा है, लेकिन डे वन के अंदर ये काफ़ी स्ट्रांग लेवल है और यहाँ से ये 200 का मूविंग एवरेज भी यहाँ पे आएगा और 1817 डॉलर्स जो आपके सामने आ रहे हैं, 1817 1820 की रेंज में जब आएगी मार्केट तो दोबारा से यहाँ से बाय करने के चांसेस हैं। बट इसमें हम और चीज़ें भी देखनी पड़ती हैं, सिर्फ ऐसा नहीं है। टेक्निकली अगर आपको देखें तो यहाँ पे मूविंग एवरेजेस काफ़ी हद तक 50 के नीचे है और 200 के ऊपर है, और 200 के ऊपर का मतलब यही है कि यहाँ से अगर उसने वापस मुड़ना है तो मार्केट दोबारा से बूस्ट कर सकती है इसको ऊपर की तरफ। लेकिन अभी काफ़ी हद तक जो ट्रेंड है वो डाउन ट्रेंड में मार्केट है, ये आप देख सकते हैं डे वन के अंदर गोल्ड में, और ये अगर मूव करती है तो ऊपर शायद आए और यहाँ से नीचे भी जा सकती है। 200 को अगर ये ब्रेक करती है तो फिर गोल्ड काफ़ी टाइम तक सेल में जाने के चांसेस हैं और आ, आ, हो सकते हैं उसके ऊपर। तो देखते हैं नेक्स्ट इसके क्या लेवल्स बनते हैं, कब कल मार्केट क्लोज होगी। आ, जुम्मे को रात को, और कल हमें इसकी क्लोजिंग देखना पड़ेगी कि कल रात को ये वाली जो डे वन की कैंडल्स हैं ये कहाँ पे ब्रेक करती हैं और इनको इनके लगभग जो है ना वो मूव करना चाहिए। और यहाँ तक अगर ये मार्केट आ जाती है तो फिर हम नेक्स्ट वीक को देख सकते हैं, नेक्स्ट मूवमेंट इसकी क्या बनती है। अब ये वाला जो लेवल है इसको ब्रेक करना ज़रूरी होगा ये, क्योंकि इस जगह पे काफ़ी हद तक इसने सपोर्ट बनाई है डे वन के अंदर। और आप अगर एच वन में चेक करेंगे तो काफ़ी आपको क्लियर नज़र आएगा कि काफ़ी टाइम तक यहाँ पे मार्केट सपोर्ट बना के रखी है। और ये जो लेवल हैं यानी कि अठारह सौ सतावन और अठारह सौ मतलब कि पचास के लगभग, ये काफ़ी स्ट्रांग एरिया है और इस एरिया को तोड़ना ज़रूरी है अगर वो नीचे मज़ीद मतलब सेलिंग गोल्ड करना चाहता है, लेकिन डायरेक्टली तो नहीं करेगा इसके ऊपर आके दोबारा से। ये बारह लेवल काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल अब बन चुका है और अब बाय का जब भी आपने सोचना है तो आप इस लेवल, ये जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर अगर मार्केट क्लोजिंग देना शुरू करे देन आप बाय की तरफ जा सकते हैं। अदरवाइज़ जब तक इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं करती आपने कोई भी बाय की ट्रेड नहीं लेनी है, ये आप याद रखिएगा इस बात को। और अब नेक्स्ट जो है वो इसमें जैसे मार्केट ऊपर आएगी, क्योंकि मेन ट्रेंड इस टाइम सेल का ट्रेड ट्रेंड चल रहा है गोल्ड के अंदर, और अगर आप यहाँ पे बाय बाय ट्रेड्स लगाएंगे तो आप काफ़ी लॉसेज उठा सकते हैं। तो ये चीज़ें काफ़ी देखने वाली होती हैं, काफ़ी ज़्यादा इसमें प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। तो होप सो कि आप इस चीज़ को समझे होंगे। और अभी जो हम प्रॉफिट में चल रहे हैं, अगर यहाँ पे हम इस क्लोज़ इसको क्लोजिंग करते हैं तो तो अट्ठाईस सौ डॉलर्स के करीब करीब है, लेकिन हम वेट करेंगे कल की क्लोजिंग का और उसके बाद हम डिसाइड कर सकते हैं कि नेक्स्ट जो मार्केट है वो कहाँ पे मूव करेगी। कल भी एक वीडियो इसके ऊपर मैं बनाऊंगा कि इसकी लास्ट मूव अब कहाँ पे है और आप उसको चेक कर सकेंगे। अभी यहाँ पे देखते हुए आप कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, आप अपने लेवल्स को, अपनी मार्केट को चेक करें, देन आप फिर ट्रेड करें। ऐसा नहीं है कि मैंने अभी आपको बताया कि ये इस लेवल तक आ सकती है तो आप इसको अभी यहाँ पे सेल करना शुरू कर दें, ऐसा नहीं होता। आप प्रॉपरली जगह पे अगर आप उसको सेल करते, जब उसने ब्रेक किया तो, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता था। और मैं ज़्यादातर स्विंग ट्रेडिंग करता हूँ, तो इसलिए आपने अपने हिसाब से देखना है कि आप किस तरह से की ट्रेडिंग करते हैं और किस तरह का आप प्रॉफिट मार्जिन जो है वो लेना चाहते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। होप सो कि आपको इसकी काफ़ी हद तक समझ आई होगी। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें, मुझे आपके कमेंट को मैं आपको पढ़ता हूँ। और लाइक करें वीडियो को, एक हंड्रेड लाइक इसको लाजमी आना चाहिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।